बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Asifa Kouser's Kitchen में मैं आप सबका खैर मकदम करती हूँ। आज मैं लेकर आई हूँ चिकन की recipe जिसका नाम है Dahi Murgh या फिर Dahi Chicken। अगर आप मेरे channel पर नए हैं तो channel को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन को प्रेस करिए ताकि मेरे आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। वीडियो देखने के बाद वीडियो को like और शेयर करना ना भूलिए। तो फिर चलिए देखते हैं इस मज़ेदार recipe को बनाते कैसे हैं। इसके लिए मैं ले रही हूँ 500 gram chicken, उसमें मैं डाल रही हूँ 1/4 टीस्पून हल्दी, 1 टीस्पून नमक। इन दोनों चीज़ों को डालकर हमें चिकन को अच्छे से मैरिनेट करना है। मैरिनेट करने के बाद हम चिकन को कम अज़ कम आधे घंटे के लिए रख देंगे। अगर आपके पास टाइम कम है तो इसको आप ऐसे ही पका सकते हैं बिना मैरिनेट किए हुए। अब मैं एक कढ़ाई में 4 टेबलस्पून तेल डाल रही हूँ। तेल को हम थोड़ा सा गर्म होने देते हैं। उसके बाद मैं डाल रही हूँ इसमें 2 इलायची, 3 लौंग, एक छोटा दालचीनी का टुकड़ा, 10 से 12 काली मिर्चें और एक तेज पत्ता। इन सब चीज़ों को डालने के बाद हम इसको थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे ताकि ये गरम मसाले की खुशबू निकल कर आए। अब मैं उसमें डाल रही हूँ एक बड़ी कटी हुई प्याज, इसको मैंने बारीक बारीक काट लिया है। प्याज को हमें लाइट गोल्डन कलर आने तक इसको पकाना है। प्याज गोल्डन कलर हो गई है। अब मैं इसमें डालूंगी 1 tablespoon ginger garlic paste. Ginger garlic paste डालने के बाद हम इसको 1 मिनट के लिए भून लेंगे। 1 टेबलस्पून मैं इसमें डाल रही हूँ हरी मिर्च का पेस्ट। मैंने यहाँ पर फ्रोज़न पेस्ट लिया है, तो इसको भी हम 1 मिनट के लिए भून लेंगे। उसके बाद जो हमने चिकन को मैरिनेट करके रखा था वो इसमें हम डाल देंगे। चिकन को डालने के बाद मीडियम फ्लेम पर हम इसको 2 से 3 मिनट तक भून लेंगे। जैसे जैसे हम इसको भूनते जाएंगे इसका कलर चेंज होता जाएगा। चिकन को हमें अच्छे से भूनना है ताकि हमने जो मसाले इसमें डाले थे वो सारे मसाले इसके अंदर जज्ब हो जाए, तभी ये चिकन में टेस्ट आएगा। 3 मिनट के लिए मैंने इसको अच्छे से भून लिया है। आप देख सकते हो इसका कलर अब चेंज हो गया है। अब मैं इसमें डालूंगी हाफ टी स्पून कूटी हुई काली मिर्च पाउडर। आप चाहे तो पाउडर भी डाल सकते हैं, मैंने यहाँ पर उसको कूट कर डाला है। अब इसमें जाएगा 1 टीस्पून धनिया पाउडर। अब हम इन सब चीज़ों को मिला लेंगे। फिर से 1 मिनट तक हम चिकन को भून लेंगे। इसमें अब मैं थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ ताकि जब हम चिकन भूनें तो ये मसाले ना जले।
चिकन अच्छे से भून गया है। अब मैं वन कप दही ले रही हूँ। दही को मैंने अच्छे से फेंट लिया है। जब हम दही डालेंगे तो गैस की फ्लेम धीमी रहनी चाहिए, या तो फिर आप गैस ऑफ करके दही को डाल सकते हैं। अगर गैस की फ्लेम ज़्यादा रहेगी तो दही फट सकता है, तो इस बात का ज़रूर आप ख्याल रखिएगा। दही डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिला लेंगे। फिर हम ढक्कन लगाकर इसको मीडियम फ्लेम पर 15 मिनट के लिए पकने के लिए रख देंगे। 15 मिनट के बाद मैं ढक्कन निकालकर इसमें चार हरी मिर्चें डाल रही हूँ। चाहे तो आप हरी मिर्च को काट कर भी डाल सकते हैं। अब मैं इसमें डालूँगी वन कप पानी। पानी डालने के बाद हम इसको फिर से ढककर पाँच से सात मिनट के लिए धीमी आंच पर इसको पका लेंगे। पाँच से सात मिनट हो गए हैं। अब मैं इसका ढक्कन निकाल कर चेक करती हूँ। देखिए ये अच्छे से पक रहा है और इसका तेल भी साइड से छूटने लगा है। अब हम इसमें डालेंगे कटा हुआ हरा धनिया। धनिया डालने के बाद मैं फिर से इस पर ढक्कन लगाकर धीमी आंच पर 10 मिनट के लिए पकने के लिए रख देती हूँ, ताकि ये ग्रेवी थोड़ी सी थिक हो जाए। तो लीजिए, बनकर तैयार है हमारा Dahi Chicken. उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। आप भी इसको अपने घर में ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। मुझे भी अपनी दुआओं में शामिल करिएगा। मैं बहुत जल्द एक आसान और नई रेसिपी के साथ फिर से हाज़िर होती हूँ। तब तक के लिए thank you for watching my channel.